नमस्कार दोस्तों मैं अजीत कुमार स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel genius academy पे। दोस्तों आज हम लोग जो देखने वाले हैं profit and loss देखने वाले हैं, लाभ और हानि। ये लेसन काफ़ी इंपॉर्टेंट है और हर एक एग्जाम, Competitive exams में एक या दो क्वेश्चन डाल देते हैं और बहुत ही सिंपल आते हैं, लेकिन ज़्यादातर स्टूडेंट क्या होते हैं, फंस जाते हैं। तो आज हम लोग सिंपल ट्रिक पे बात करेंगे, बहुत ही शानदार वीडियो होगा, ठीक है। तो आप लोग बिना स्किप के वीडियो को एंड तक अवश्य देखें। तो बात करते हैं दोस्तों profit and loss, मतलब लाभ और हानि। इसमें आते हैं कौन कौन टॉपिक, हम लोग को पहले समझना है, बेसिक समझना है। तो देखिए क्या होता है, पहले कॉस्ट प्राइस हम लोग जानेंगे क्या है भाई, कॉस्ट प्राइस, सेलिंग प्राइस जानेंगे हम लोग क्या है, उसके बाद profit का जानेंगे, उसके बाद loss का जानेंगे। कहने का मतलब मान के चलिए हमने कोई वस्तु खरीद लिया पाँच सौ रुपया में, कितना में दोस्तों, पाँच सौ रुपया में क्या किए, खरीद लिए। वस्तु को हमको क्या करना है, लाभ लेना है, ठीक है, उसको बेच दिए, सिंपल फंडा है, हम उसको बेच दिए सात सौ रुपया में, हम उसको क्या किए दोस्तों, बेच दिए। अब जो होगा, हम लोग जो खरीदे पाँच सौ रुपया में खरीदे, तो ये जो हो जाएगा दोस्तों सीपी मतलब कॉस्ट प्राइस, ठीक है, ये क्रय मूल्य हो जाएगा। और बेच दिए कितना में भाई, तो सात सौ रुपया में बेच दिए, कितना में बेच दीजिए, सात सौ रुपया में बेच दिए, तो ये एसपी सेलिंग प्राइस हो जाएंगे। क्या हो जाएंगे दोस्तों, सेलिंग प्राइस हो जाएंगे, ठीक है। देखिए ये जो हो जाएंगे सेलिंग प्राइस हो जाएंगे। तो अब इस पे फायदा हम लोग का कितना हुआ दोस्तों, जी हाँ, फायदा जो उतना हुआ मतलब क्या, profit होगा, ठीक है, profit होगा। तो 700 माइनस पाँच सौ इक्वल टू दो सौ, तो ये जो हो जाएगा आप लोग का profit हो जाएगा भाई, समझे, ये जो हो जाएगा आप लोग का profit हो जाएगा, मतलब लाभ हो जाएगा। सात सौ रुपया में कोई वस्तु को हमने बेच दिया, पांच सौ रुपया में ही खरीदा था ना, पांच सौ रुपया में ही खरीदा था और सात सौ रुपया में बेच दिया, तो हम लोग का profit कितना हुआ, लाभ कितना हुआ, दो सौ रुपया हुआ। कैसे हुआ, सात सौ माइनस कितना कर दिए भाई, पांच सौ कर दिए, ये दो सौ रुपया लाभ हुआ। अगर सपोज that, देखिए, अगर सपोज that मान के चलिए कि ये वस्तु, देखिए अगर ये वस्तु क्या होते हैं, ये वस्तु सात सौ रुपया में खरीदते हैं हम लोग, क्या करते हैं, सात सौ रुपया में खरीदते हैं, ठीक है, और पांच सौ रुपया में बेच देते हैं, ठीक है, तो इसमें जो होता लाभ नहीं होता, लाभ नहीं होता। क्यों नहीं होता, क्योंकि दोस्तों कॉस्ट प्राइस जो है हम लोग का क्रय मूल्य जो है वो सात सौ रुपया है, अधिक है, विक्रय मूल्य से अधिक है, तो इसमें दो सौ रुपया हम लोग का हानि हो जाता है। ऐसे कंडीशन में दो सौ रुपया का हानि होता, ठीक है। तो आप बात करते हैं, आप लोग समझ गए होंगे कि selling price, cost price, profit and loss क्या चीज दोस्तों। कॉस्ट प्राइस मतलब क्रय मूल्य होता है, सेलिंग प्राइस मतलब विक्रय मूल्य होता है, पी से profit होता है मतलब लाभ होता है, एल से loss होता है मतलब हानि होता है। अब ज्यादातर क्वेश्चन में क्या करते हैं, देखिए ज्यादातर क्वेश्चन में क्या करते हैं कि भाई कहेंगे कि क्रय मूल्य सीपी का परसेंटेज बताइए, एसपी का परसेंटेज बताइए, profit का परसेंटेज बताइए और loss का परसेंटेज बताइए। तो ऐसे क्वेश्चन है ना थोड़ा सा फंसा देते हैं। तो हम लोग तो पहले जान गए कि सीपी मतलब कॉस्ट प्राइस किसे कहते हैं, सेलिंग प्राइस किसे कहते हैं, profit किसे कहते हैं और loss किसे कहते हैं। देखिए सपोज दैट एक क्वेश्चन हम लोग लेते हैं, ठीक है, एक क्वेश्चन क्या कहते हैं लेते हैं। देखिए ओ भाई क्या हो रहा है, देखिए क्वेश्चन एक लेते हैं। राम है, क्या है, राम है, ये कोई रेडियो खरीद लिया है, एक हजार रुपया में रेडियो खरीद लिया। सपोज दैट एक क्वेश्चन के तौर पे मैं बता रहा हूं, राम है एक रेडियो एक हजार रुपया में खरीद लिया है, इसको बीस परसेंट का क्या लेना है दोस्तों, इसको बीस परसेंट का लाभ लेना है, ठीक है, बीस परसेंट का लाभ, लाभ लेना है। इसके पिता कहते हैं भाई तुम जाओ बीस परसेंट का इस रेडियो पे कैसे भी करके लाभ लेकर आओ, profit लेकर आओ। तो हम लोग जो जानते हैं इसका आंसर कैसे निकालेंगे, देखिए बहुत ही सिंपल है, कैसे ऐसे क्वेश्चन को सिंपल तरीका से हम लोग डील करेंगे। हम लोग जानते हैं कि कोई भी वस्तु अपने आप में हंड्रेड परसेंट होती है, तो कहने का मतलब ये जो एक हजार है वो कितने के बराबर हो जाएंगे दोस्तों, सौ परसेंट के बराबर हो जाएंगे। कितने परसेंट के बराबर हो जाएंगे, सौ परसेंट के बराबर हो जाएंगे। तो जब लाभ की बात हो रही है यहाँ कि लाभ लेकर आओ भाई, profit लेकर आओ, तो एक सौ प्लस बीस कितना करेंगे हम लोग यहाँ पे, एक सौ प्लस बीस, मतलब कहने का मतलब ये जो इसके पिता कह रहे हैं कि जाओ भाई बेटा तुम एक सौ बीस परसेंट लेकर आओ, ये तो एक हजार एक सौ परसेंट है ही, क्या है एक हजार एक, एक सौ परसेंट तो है ही, हमको एक सौ बीस परसेंट चाहिए। क्वेश्चन यही है। देखिए अब क्या करना है, एक हजार बट्टा क्या करना है दोस्तों, देखिए सिंपल क्वेश्चन है, एक हजार है ना, इसका एक परसेंट इजकल टू कितना है एक सौ। अब एक सौ बीस परसेंट हम लोग को निकालना है ना, तो एक सौ बीस से हम लोग क्या करेंगे यहाँ पे गुना कर देंगे, दो जीरो से दो जीरो खत्म, बारह एकम बारह, ठीक है, और दो जीरो। कहने का मतलब उसके पिता बोल रहे हैं कि तुम बारह सौ रुपया में ही वस्तु को बेच डालो, तुमको दो सौ रुपया profit हो जाएंगे। अब देखिए इससे हम लोग कितना क्वेश्चन निकाल सकते हैं। अब क्या हुआ, ये बारह सौ रुपया में तो वस्तु को बेच दिया ना, ठीक है, बीस परसेंट का लाभ हो गया, बारह सौ रुपया में बेच दिया, तो ये हमारा बेच दिया, तो ये सीपी नहीं, सीपी हम लोग का कितना होगा भाई, सीपी एक हजार है, ठीक है, जो हम लोगों ने पहले क्वेश्चन में दिया है अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन के अनुसार। और जो बेच दिया ये सेलिंग प्राइस हो जाएगा, एसपी हो जाएगा, कितना, बारह सौ रुपया, ठीक है। अब हम लोग का profit कितना हुआ, profit कहिएगा सर जी यहाँ तो आप लोग बीस परसेंट निकाले, हाँ बिल्कुल सही, ये profit पी परसेंट है, क्या है दोस्तों, पी परसेंट हम लोग निकाल रहे हैं, कितना, बीस परसेंट है, ओके बीस परसेंट है, लेकिन रियल में profit परसेंटेज नहीं, profit कितना हुआ, तो हम लोग क्या करेंगे बारह सौ, देखिए हम एक थोड़ा सा इधर देखते हैं, देखिए बारह सौ में से क्या करेंगे, बारह सौ में से कितना, एक हजार। सीपी को हम लोग क्या करेंगे दोस्तों, माइनस कर देंगे, एक हजार कर देंगे। तो ये जो आपका आएगा कितना आएगा, दो सौ रुपया। तो अब ये भी आप लोग समझिए कि profit दो सौ रुपया हुआ, profit परसेंट बीस परसेंट हुआ, क्रय मूल्य क्या हुआ, विक्रय मूल्य क्या हुआ। अब चलिए अकॉर्डिंग टू एक और क्वेश्चन के अनुसार हम लोग देखते हैं। देखिए एक और क्वेश्चन मैं बताने जा रहा हूं आप लोग को। राम है, क्या है, राम है, वो क्या किया, कोई वस्तु को पांच सौ रुपया में भाई खरीद लिया, ठीक है, पांच सौ रुपया में क्या किया, खरीद लिया। तो ये जो खरीद लिया, क्वेश्चन पहले समझिए, पांच सौ रुपया में खरीद लिया और क्या किया, उसको दस परसेंट हानि पे बेच दिया। क्या हुआ, loss परसेंट कितना हो गया भाई, दस परसेंट हो गया, ठीक है। loss जो है वो कितना हो गया, दस परसेंट का हो गया, ठीक है। तो राम के पिता कह रहे हैं कि बेटा जाओ चेक करो कि वो दस परसेंट कितना है, ये जो दस परसेंट तुम loss हो गया तुम्हारा, वो दस परसेंट आखिरकार कितना है वो बताओ, वस्तु को कितना में बेचा तुम, ठीक है। तो देखिए ऐसे क्वेश्चन में हम लोग क्या करेंगे, ये जो मैं बताया था कि कोई भी वस्तु अपने आप में कितना सौ परसेंट होते हैं, कॉन्सेप्ट समझिए, सारा कहानी क्लियर हो जाएगा आप लोग का, सौ परसेंट होते हैं। चलिए भाई दस परसेंट क्या हुए, loss हुए, कहने का मतलब सौ माइनस दस, क्या करेंगे हम लोग, सौ माइनस दस, सौ परसेंट माइनस दस परसेंट इजकल टू कितना, नाइन्टी परसेंट। क्या हुआ, देखिए दो तरीका से मैं बता रहा हूं, क्या हुआ, उसके बेटा को बताया जा रहा है कि जाओ बेटा चेक करो, तो ये जो नब्बे परसेंट हुआ, हम लोग क्यों किए माइनस दोस्तों, क्योंकि हम लोग को हानि निकालना है, loss निकालना है। तो नब्बे परसेंट अगर हम लोग निकाले यहां देखें तो क्या होगा, पांच सौ, ठीक है, बट्टा में एक सौ, एक परसेंट गुने नाइन्टी, ठीक है, नब्बे परसेंट, नौ पच्चीस पैंतालीस, ठीक है, एक जीरो। तो राम का, राम कह सकता है अपने बेटे पिता को कि पापा हम जो है चार सौ पचास रुपया में क्या किए, वस्तु को बेच दिए। अब कहेगा भाई कि loss, loss जो तुम हुआ, loss कितना हुआ तुम्हारा, पूरा जो loss हुआ, तो पांच सौ माइनस चार सौ पचास कितना हो जाएगा दोस्तों, पचास रुपया का loss हो जाएगा, ठीक है, कितना का loss हो जाएगा, पचास रुपया का loss हो जाएगा। अब पचास रुपया दस परसेंट के बराबर है। अब देखिए इसका सीधा क्वेश्चन हम लोग सीधा जवाब निकाल सकते हैं, कैसे निकाल सकते हैं देखिए थोड़ा सा। अब देखिए हम लोग जानते हैं कि ये जो है अपने आप में सौ परसेंट होता है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, कोई दिक्कत। सौ परसेंट इजकल टू कितना लिखेंगे हम लोग, पांच सौ लिखेंगे। लीजिए भाई साहब पांच सौ लिख दिए, पांच सौ बटा क्या करेंगे, एक सौ कर देंगे। हम लोग का loss निकालना है, loss कितना हुआ तो दस परसेंट हुआ, तो गुने दस कर देंगे, सिंपल फंडा, यहां से पचास रुपया, ठीक है, पचास रुपया loss हुआ। तो ऐसे ट्रिक की बेस आप लोग सॉल्व कर सकते हैं। मैं धीरे धीरे क्वेश्चन का प्रैक्टिस कराऊंगा ना तो बहुत अच्छा रहेगा। देखिए और एक क्वेश्चन के तौर पे हम लोग थोड़ा सा कहीं घुमा के चलते हैं। मान लीजिए कोई दुकानदार है, क्वेश्चन सुनिएगा आप लोग, मैं लिखा नहीं हूं इसलिए मैं बता रहा हूं थोड़ा सा। कोई दुकानदार है, वो क्या किया, वस्तु को खरीदा, कोई वस्तु को खरीदा कितने रुपया में, आठ सौ रुपया में, ठीक है। आठ सौ रुपया में कोई वस्तु को खरीद लिया दुकानदार, उसको दस परसेंट का लाभ लेना है, इस पे क्या लेना है, profit लेना है दस परसेंट, ठीक है। लेकिन जो ये खरीदा है दोस्तों, ये जो खरीदा है उसको दस परसेंट का हानि पहले ही हो चुका है। कहने का मतलब दस परसेंट का loss जो है पहले ही हो चुका है। किसको, दुकानदार को। अब दस परसेंट वो लाभ पाना चाहता है, तो कैसे क्वेश्चन बनेगा, सॉल्व करेगा। इसको नौ सौ रख लीजिए, थोड़ा सा इजी हो जाएगा, ठीक है, नौ सौ। देखिए हम लोग जानते हैं कि ये जो दुकानदार खरीदा है, कोई भी वस्तु को खरीदा है, ठीक है, ये जो दुकानदार कोई वस्तु को खरीदा है वो दस परसेंट का loss लेकर खरीदा है और दस परसेंट profit कमाना चाहता है, ठीक है, दस परसेंट profit कमाना चाहता है। हम लोग जानते हैं कोई भी वस्तु अपने आप में सौ परसेंट, लेकिन ये दस परसेंट हानि पे खरीदा है तो क्या होगा, सौ माइनस दस इक्वल टू नब्बे परसेंट। ये जो वस्तु है आपका नौ सौ, ये नब्बे परसेंट के बराबर है। कितने के बराबर है दोस्तों, नब्बे परसेंट के बराबर है, ठीक है। हम लोग को दस परसेंट लाभ लेना है तो सौ प्लस दस, समझ रहे हैं आप मेरी बात को, सौ प्लस दस इक्वल टू एक सौ दस परसेंट हम लोग का निकालना है। अब सिंपल हो गया ना क्वेश्चन, एक सौ दस परसेंट निकालना है। क्या करेंगे, क्या करेंगे, नौ सौ बट्टा में नब्बे, ठीक है, और गुने एक सौ दस, सिंपल, जीरो से जीरो खत्म, दस, ठीक है, गुना करेंगे ग्यारह सौ। उस दुकानदार को वस्तु को ग्यारह सौ में बेचना चाहिए, तब ये उसको दस परसेंट का लाभ मिल पाएगा, क्योंकि वो नौ सौ का वस्तु तो था ही, लेकिन उससे पहले भी उसको दस परसेंट के हानि पे खरीदे हुआ है और दस परसेंट लाभ लेना है। तो क्वेश्चन ऐसे बनेंगे। तो आप लोग को देखिए थोड़ा सा मैं रिवीजन करवा देता हूँ शॉर्टकट में। आप लोगों ने क्या सब समझा, CP, SP, profit loss. CP किसे कहते हैं, क्रय मूल्य को। एसपी किसे कहते हैं, विक्रय मूल्य को। profit किसे कहते हैं, हानि, लाभ को। एल किसे कहते हैं, loss मतलब हानि को, ठीक है। क्रय मूल्य, विक्रय मूल्य, लाभ और हानि। डाउट है? नहीं। तो दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में मैं और अच्छे से क्वेश्चन पे मतलब डिटेल करेंगे, बात करेंगे, उस पर मजा आएगा, ठीक है ना। क्या आएगा, मजा आएगा वीडियो में, जान रहेगा वीडियो में, और क्वेश्चन पे मैं प्रैक्टिस कराऊंगा और साथ ही साथ ट्रिक की बेस चलता चलेगा। और मैं उस वीडियो में मैं आप लोग को थोड़ा सा डेमो दे देता हूँ वो ट्रिक का। वो ट्रिक आने वाला आप लोग का क्या रहेंगे, plus minus A plus minus B plus minus A B बट्टा में एक सौ।
ये जो ट्रिक है ना दोस्तों, काफ़ी इंपॉर्टेंट ट्रिक है, ठीक है। तो मैं नेक्स्ट वीडियो में इस पे डिटेल में बताऊंगा। ये वीडियो आप लोग को playlist में देखने को मिल जाएगा, पार्ट वन हो जाएगा ये, ठीक है। क्या हो जाएंगे, पार्ट वन हो जाएंगे, पार्ट टू, पार्ट थ्री, ऐसे ही करके सीरीज बनते जाएंगे और playlist में सेट होंगे। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, हमें इजाजत दीजिए और आप खुश रहें, अच्छे रहें, पढ़ते रहें। टेक केयर दोस्तों, कोरोना काल है, घर में ही बंद रहें। Bye bye.